नमस्कार जी। सब्ज़ियाँ जो हमारे जीवन में सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, पोषक तत्वों की पूर्ति करने का बहुत ही अच्छा माध्यम है। सब्ज़ियाँ स्वादिष्ट होने के साथ ही साथ हमारे स्वास्थ्य के लिए वरदान स्वरूप होती हैं। ऐसी ही एक सब्ज़ी पत्ता गोभी है, जो विभिन्न रंगों और आकार में मिलती है। विश्व भर में इसका इस्तेमाल कई तरह के लजीज व्यंजन बनाने के लिए किया जाता है। यह पत्ता गोभी स्वाद देने के साथ ही साथ कई सारी बीमारियों को दूर भी करती है। हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को ये बढ़ाती है। इतना ही नहीं, पत्ता गोभी खाने के फ़ायदे शरीर को कैसे होते हैं, आइए हम बताते हैं। पत्ता गोभी एक प्रकार की सब्ज़ी है, जिसे बंद गोभी के नाम से भी जाना जाता है। ये अंग्रेज़ी में इसे कैबिज कहा जाता है। ये बहुत ही अच्छी सब्ज़ी होती है। पत्ता गोभी को सेहत के लिए फ़ायदेमंद बताया गया है। दरअसल पत्ता गोभी में पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों के कारण या गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल विकार जैसे गैस्ट्रिटिस, पौष्टिक एवं duodenal ulcer, irritable bowel syndrome में फ़ायदा पहुँचा सकती है। साथ ही इसके इस्तेमाल से हल्का कटने व घाव लगने पर भी राहत मिल सकती है। पत्ता गोभी से फ़ायदे जो होते हैं वो मैं बता देती हूँ। अगर आप इसको खाते हैं तो आपके जो भी पाचन की समस्या है, कब्ज है, उसमें बहुत राहत दिलाती है। पत्ता गोभी जो है वो फाइबर से बहुत ज़्यादा भरी हुई होती है और फाइबर पाचन के लिए मददगार माना जाता है। असल में फाइबर पाचन को बढ़ाना देने के साथ ही साथ हमारे शरीर को बहुत ज़्यादा मजबूती प्रदान करता है। पत्ता गोभी आँखों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, इससे हमारे आँखों की रोशनी भी बढ़ती है। पत्ता गोभी में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने की बहुत ही ज़्यादा शक्ति होती है। इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाती है ये और इसको वज़न कम करने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है।
और दर्द में आपको राहत देती है। आपका जो हार्ट है, उससे बहुत ज़्यादा मज़बूत बनाती है, इससे कोलेस्ट्रॉल नहीं होता है। पत्ता गोभी खाने से मधुमेह के जो मरीज़ हैं, उनको इसको ज़रूर खाना चाहिए और इसमें जो है पौष्टिक गुण होते हैं। लेकिन इसमें एक आपको ख्याल रखना है, जब भी आप पत्ता गोभी घर लाएँ, उसे आप गर्म पानी में पहले धो ज़रूर लें। एक बार जैसे गर्म पानी आपने उबाल ले रख दिया है, उसके बाद उस पत्ता गोभी के जितने भी आपके पत्ते आप रखते हैं, उसको पहले सारे एक एक पत्ते को आप पत्ता गोभी के जो पत्ते हैं, उसको आप अलग अलग करके गर्म पानी में उबाल ज़रूर लें। पत्ता गोभी में जो है विटामिन सी से भरपूर रहती है। रक्तचाप को कम कर, करती है हमारे और दूसरा ये कोलेस्ट्रॉल के स्तर में कमी लाती है। त्वचा के लिए बहुत अच्छी है, बालों के लिए लंबा करती है, मज़बूत बनाती है बालों को और पत्ता नमस्कार।